राशि मेष ओवरव्यू। आज आप अपने प्रियजनों की सेवा में हाजिर रहना चाहेंगे। आज जितना हो सके उतना नम्र रहने का प्रयास करें और अपने प्रियजनों के साथ पूरे प्यार से पेश आएं। वे लोग आपके इस व्यवहार के लिए आपको धन्यवाद देंगे। आज आप पाएंगे कि आज आप जो भी करेंगे उससे भविष्य में आपको लाभ जरूर होगा। राशि मेष रोमांस। अकेले लोगों का दिन आज उनके लिए नया प्यार लाएगा। अब यह आपके ऊपर है कि इस मौके का आप कितना फायदा उठाते हैं। वो व्यक्ति आपके कार्यस्थल पर मिल सकता है। सावधान रहें, अपने प्यार का इजहार ऑफिस से बाहर ही करें, नहीं तो आपकी प्रसिद्धि पर असर पड़ेगा। अगर आपको यह रिश्ता ठीक लगे तो बात आगे बढ़ाएं। राशि मेष करियर। विपरीत परिस्थितियों में अपने आत्मविश्वास के बल पर आप सभी काम आसानी से कर सकेंगे। अपनी सकारात्मक सोच व आत्मविश्वास के बल पर आपको अपने जीवन को बदलने की कोशिश करनी चाहिए। अपने दिमाग से नकारात्मक विचारों को निकाल देने से आप में और ज्यादा ऊर्जा का संचार हो सकेगा। अपनी सकारात्मक सोच के कारण आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, लेकिन इस सफलता के लिए आपने मेहनत भी की है। राशि मेष फाइनेंस। आज के दिन आपको नवीन व सकारात्मक वित्तीय विकास के संकेत मिलेंगे। ये किसी प्रकार की पदोन्नति या वेतन वृद्धि हो सकती है। यदि आप अपना व्यवसाय भी चलाते हैं तब आज आय के नवीन स्रोत मिलने की उम्मीद है। इन वित्तीय संभावनाओं का लाभ उठाइए और अपने भविष्य के वित्तीय लक्ष्यों को पूरा कीजिए। राशि मेष हेल्थ। कोई छोटी परेशानी आपको परेशान कर सकती है, इसलिए जरूरी उपचार करें। कार्य से संबंधित तनाव आपको परेशान कर सकता है। आप बाहर की परेशानी घर में न लाएं, क्योंकि इससे घर का वातावरण खराब हो सकता है। याद रखें कि हमारी न खत्म होने वाली इच्छाएं, नकारात्मक सोच और ज्यादा उम्मीद ही वो कारण हैं जो स्वास्थ्य को बाधित करते हैं। आराम भी अवश्य करें। राशि वृष ओवरव्यू। ग्रहों के बुरे प्रभाव के कारण आज आप घर पर किसी बहस में पड़ सकते हैं, इसलिए आपको अपनी कथनी और गुस्से को काबू में रखना होगा। अगर आज आप शांत रहेंगे तो भविष्य में काफी घरेलू समस्याओं से बच सकेंगे। आज की परेशानियों को लेकर आप गुस्से को अपने ऊपर बिल्कुल भी हावी न होने दें। बुरा वक्त भी जल्दी ही बीत जाएगा।
राशि वृष, रोमांस। उन्हें जो किसी पार्टनर की खोज में हैं, सफलता मिलेगी। आप ऑनलाइन, शायद विवाह संबंधी साइट पर पार्टनर के सहारे आपस में मिल सकते हैं। ये विदेश में रहने वाला हो सकता है। हो सकता है कि वो आपसे छिप छिप कर मुलाकात कर ले और आप हैरत में पड़े रह जाएँ। राशि वृष, करियर। कार्य क्षेत्र में आज आपको बहुत ही ध्यान से काम करना होगा। अगर आपने पूरे ध्यान से काम नहीं किया तो आप इच्छित परिणाम प्राप्त नहीं कर पाएँगे। आप उस काम को चुन लें जिसे आप सबसे पहले करना चाहते हैं और मन लगाकर उसे पूरा करने की कोशिश करें, तभी आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकेंगे। राशि वृष, फाइनेंस। आप पिछले कुछ दिनों में कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं, शायद कोई नई कार या बाइक, तो आज ये खरीदारी करने का शुभ दिन है। आर्थिक मामले में आज का दिन आपके अनुकूल है, तो आज अपनी कार या बाइक के सही मॉडल का चुनाव कर ही लें। राशि वृष, हेल्थ। आज का दिन सेहत के अनुसार काफी अच्छा रहेगा। आज आप सभी कार्य अच्छे करेंगे और शारीरिक श्रम से भी पीछे नहीं हटेंगे। आज खाना बनाते समय थोड़ी सी चोट भी आ सकती है। आपको बेहद सावधानी और सचेत रहकर अपने काम करने होंगे और ध्यान रहे, आग या फिर गर्म करने वाले उपकरणों से सचेत रहकर काम करें। राशि मिथुन, ओवरव्यू। आज आप अपने आप को परिस्थितियों के अनुसार ढालने की कोशिश करेंगे। मुसीबतें तो आती जाती रहेंगी, लेकिन आपने ये जान लिया है कि सकारात्मक सोच रखने से हम परिस्थितियों को अच्छी तरह संभाल सकते हैं। इसलिए आज ये जानने की कोशिश करें कि आप किस तरह अपनी परेशानियों को हल कर सकते हैं। राशि मिथुन, रोमांस। आप किसी व्यक्ति से कई दिनों से मिलना चाह रहे हैं जिसमें आज आप सफलता पा सकते हैं। ये रिश्ता आप दोनों के लिए खुशी लाएगा और आगे चलकर सफल भी हो सकता है। राशि मिथुन, करियर। आज का दिन समूह के साथ मिलकर काम करने के लिए बेहतर है। आपके द्वारा अपने समूह के सदस्यों को प्रेरणा देना सभी की उत्सुकता का केंद्र बनेगा। हो सकता है कि आपकी पदोन्नति समूह नायक के बतौर हो जाए। स्वयं के व्यवसाय में कार्यरत उद्यमियों को विदेशी प्रोजेक्ट मिल सकते हैं। राशि मिथुन, फाइनेंस। आज आमदनी कम, खर्चा ज्यादा है। यहां तक कि खर्च आपकी कमाई से भी ज्यादा हो सकता है। जरूरी है कि अपने खर्च का एक बार लेखा जोखा ठीक से निकालें, नहीं तो स्थिति चिंताजनक भी हो सकती है। तय कर लें कि पांव उतना ही फैलाना है जितनी लंबी चादर है। राशि मिथुन, हेल्थ। आज आपको पेट दर्द से संबंधित समस्या हो सकती है, इसलिए सावधानी बरतें। आपको आंख से संबंधित परेशानी होने के भी संकेत हैं। ध्यान रहे, आप इन समस्याओं को टालें नहीं और किसी विशेषज्ञ की सलाह लें। आपके लिए अच्छी खबर है कि आपको जल्द ही सेहत से संबंधित परेशानी से निजात मिल जाएगी।
राशि कर्क ओवरव्यू। कार्य कुशलता का गुण आप में कूट कूट कर भरा है, जो इन दिनों और अधिक बढ़ जाएगा। आप सकारात्मक और रचनात्मक ऊर्जा से भरे हैं, इसलिए आसानी से उन सभी समस्याओं का हल ढूंढ लेंगे, जिनको हल करना औरों के लिए नामुमकिन है। ये सब आप अपनी कार्य कुशलता और गहरी सोच के कारण ही कर पाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके इस हुनर से लोग आपसे बहुत प्रभावित हैं। राशि कर्क, रोमांस। पिछले दिनों आपसी अनबन में फंसी जोड़ियाँ आज अपना मनमुटाव दूर कर लेंगी। रिश्ता फिर से लाइन पर आ जाएगा, इसलिए पुरजोर प्रयास करें। सकारात्मक रहकर लंबे रिश्ते बनाने की सोचें। राशि कर्क, करियर। एकाग्रचित होकर काम करने से आपको उम्मीद से पहले ही सफलता मिल सकेगी। इससे आपके मार्ग की सभी बाधाएँ भी दूर हो सकेंगी। बड़ी बात यह है कि आपका काम ही आपके बारे में सब कुछ बता देगा। राशि कर्क, फाइनेंस। अपना आर्थिक लक्ष्य पाने के लिए आज का दिन बड़ा ही शुभ है। बस ध्यान रखें कि आपके सामने जो काम है, उसे आप समय से पहले पूरा कर लें। इसके लिए ज़रूरी है कि आप सकारात्मक सोचें और आशावादी बने रहें। आपकी राह में कोई रोड़ा आएगा भी तो आप अपने हौसले से उससे पार पा लेंगे। ठीक ढंग से की गई प्लानिंग और सही मौके की बदौलत आपके व्यावसायिक सपने ज़रूर साकार होंगे। इसमें आप अपने सहकर्मी की मदद भी ले सकते हैं। इससे आपका आत्मसम्मान तो बढ़ेगा ही, आप समय रहते अपने आर्थिक लक्ष्य को भी पा लेंगे। राशि कर्क, हेल्थ। आपका स्वास्थ्य संतोषजनक रहेगा, फिर भी आपको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है, इसलिए आप नियमित व्यायाम करें। अगर आप खुद को ढीला महसूस करें तो तुरंत समझ जाएँ कि आपका स्वास्थ्य गिर रहा है। थोड़ा सतर्क रहें तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। राशि सिंह, ओवरव्यू। आज का दिन अपने परिवार व मित्रों के साथ बिताने के लिए बहुत ही अच्छा है। आज आप शायद उन नजदीकी रिश्तेदारों के साथ समय बिताएँ जिनसे आप बहुत समय से नहीं मिल सके हैं। इस समय का पूरा लाभ उठाएँ, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं आते। राशि सिंह, रोमांस। आज आप अवांछित मतभेदों से बचने का प्रयास करें। छोटी छोटी बातों को अनदेखा कर दें। आप पाएँगे कि आपसी रिश्ते फिर से सामान्य हो रहे हैं। राशि सिंह, करियर। अपने समय और योग्यताओं का उपयोग करने के लिए अपने आप को कुछ रचनात्मक काम में व्यस्त रखने का ये सही समय है। अच्छा होगा अगर आप इस समय अपने कार्यालय में चुनौतियों को स्वीकार करें, इससे आपको सफलता अवश्य मिलेगी। इस समय आपको अपने ही जैसे लोगों से जुड़ना चाहिए ताकि आप अपने प्रयासों में उनकी मदद ले सकें। उनके सुझावों से आपको सफलता मिल सकती है।
राशि सिंह, फाइनेंस। आप अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए हर प्रयत्न करते हैं। अब आप अपनी आय का ठीक से प्रबंधन करें। आपने यदि अपना हिसाब किताब ठीक कर लिया है तो समझिए आज यही आपका सबसे बड़ा हितैषी है। इस तरह हो सकता है आपको अपनी आय बढ़ाने का एक बढ़िया रास्ता भी सूझ जाए। राशि सिंह, हेल्थ। आज आप खुद के लिए कुछ समय निकालें। आजकल के कार्य और जीवन शैली में दबाव और तनाव के कारण हम मनोरंजन के लिए समय नहीं निकाल पाते। अपने आप को इन भागते हुए कामों से दूर रखें, अन्यथा आप अच्छे स्वास्थ्य का लाभ नहीं उठा सकेंगे। आप कुछ समय जरूर निकालें ताकि आप दिमाग को शांति दे सकें। राशि कन्या, ओवरव्यू। छोटी छोटी बातों पर आज आपकी अपने परिजनों से अनबन हो सकती है। आज आप अपने आप को शायद अकेला सा महसूस करें। आज आप महसूस करेंगे कि आपकी रुचियां आपके परिजनों की रुचियों से बिल्कुल अलग हैं। आपके घर के बड़े बुजुर्गों को आपकी पसंद कुछ अटपटी सी लगे, लेकिन आज का दिन धैर्य रखने का है और चाहे कुछ भी हो, आपको इस बात को सराहना चाहिए कि आपके परिवारजन इतनी भिन्नता के बावजूद एक दूसरे को कितना प्यार करते हैं। राशि कन्या, रोमांस। आज प्रेम के क्षेत्र में कुछ गलतफहमी उत्पन्न हो सकती है। इसे रोकने के लिए अपने मन की भावनाओं को खुलकर साथी के साथ बांटें। राशि कन्या, करियर। आपकी क्षमता के कारण आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है। इस मौके का लाभ उठाकर आपको अपने क्षेत्र की और जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही अपनी नई संस्था में भी आपको पूरी मेहनत से काम करने की कोशिश करनी चाहिए। इस समय में आप अपने लंबे व तुरंत करने वाले कामों की सूची बना सकते हैं। राशि कन्या, फाइनेंस। आज तो आपके सामने व्यवसाय के एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे प्रस्ताव होंगे जो आपके व्यवसाय को एक नई चमक देंगे। इस नए मौके का भरपूर लाभ उठाइए, क्योंकि ऐसे मौके बार-बार नहीं आते। इन दिनों हो रही भरपूर आमदनी में से कुछ रकम आड़े वक्त के लिए बचा कर रखिए। राशि कन्या, हेल्थ। आज आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना होगा। छोटी-छोटी बीमारियों से बचें। आपको सिर से संबंधित कोई चोट लग सकती है, इसलिए गिरना, फिसलना या फिर किसी भी दुर्घटना से बचने की कोशिश करें। आपको ख्याल रखना होगा कि जहां भी आप चल रहे हैं अपना पैर जमा कर चलें ताकि आप किसी भी तरह के हादसे या फिर परेशानी से बच जाएं। किसी भी ऊबड़-खाबड़ रास्ते पर चलते समय आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। राशि तुला, ओवरव्यू। आज का दिन अद्भुत अनुभव व जोश से भरा होगा। आज आपको अपनी रोज की दिनचर्या से मुक्ति मिलेगी और आप अपने आप को तरोताजा कर पाएंगे। तो फिर इंतजार किस बात का है? अपने प्रियजनों के साथ कहीं बाहर घूमने जाएं, प्रकृति की सुंदरता का मजा लें और खूब मस्ती करें।
राशि तुला, रोमांस। रोमांस की दुनिया में आज सब्र ही सब कुछ है। आप महसूस करेंगे कि आपका गुस्सा आपसे वो चीज़ें कहलवा रहा है जिनको लेकर आप बाद में पछताने वाले हैं। आज आपका गुस्सा बहुत देर तक नहीं टिकेगा, पर गुस्से के वक्त कहे गए कुछ अनुचित शब्दों का असर काफ़ी दिनों तक रहेगा। आज आपका लक्ष्य होना चाहिए, अगर कुछ अच्छा कहने को नहीं है तो चुप रहो। राशि तुला, करियर। आज कार्यस्थल पर अपने स्वभाव पर नियंत्रण रखें। धैर्य रखने में काफ़ी मेहनत की आवश्यकता होती है और आज आपको धैर्य की ज़रूरत होगी। आप में से कुछ काफ़ी अच्छे से काम कर रहे होंगे और आपको भी अच्छा काम मिलेगा। याद रखें कि आपको एक सही स्थिति की आवश्यकता है जो भविष्य में आपकी मदद करेगी। राशि तुला, फाइनेंस। आज कहीं से धन की प्राप्ति दिख रही है। पुराने निवेश से आपको आज बड़ा फ़ायदा भी मिल सकता है। हो सकता है आपने इंश्योरेंस, फिक्स्ड डिपॉजिट या ऐसा ही कोई लंबे समय का निवेश कर रखा हो तो आज इस निवेश से आपको बड़ा लाभ मिलने वाला है। आपकी कमाई में बढ़ोतरी के लिए ये बड़ा स्रोत साबित हो सकता है। राशि तुला, हेल्थ। आज आपको सेहत को लेकर ज़्यादा परेशान नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि आज आपकी सेहत ठीक रहेगी। अच्छी सेहत के कारण आप बाहर टहलने जा सकते हैं और अपना मनपसंद खेल भी खेल सकते हैं। आज पूरे दिन आपके अंदर ऊर्जा का स्तर ऊँचा रहेगा। राशि वृश्चिक, ओवरव्यू। आज की पार्टी को आप हमेशा याद रखेंगे। आज आपका घर मेहमानों से भरा रहेगा। आज शायद वो आपके घर ही रुकें, इसलिए पूरी तैयारी कर लें। और अगर वो आपके घर ना भी रुकें तो भी आपकी दिनचर्या को तो बदल ही देंगे। राशि वृश्चिक, रोमांस। आज आपका दिन जोश भरा हो सकता है। कोई जो आपके लिए खास है, आपके और करीब आ सकता है। वह आपका संबंध ज़्यादा गंभीर हो सकता है। ये आपको खुशी के लम्हे देगा, क्योंकि आप प्यार में होंगे। आपके हित में होगा कि आप किसी भी हालत में असुरक्षा की भावना को अपने संबंध में न पनपने दें। राशि वृश्चिक, करियर। आज आप अपने निश्चित लक्ष्यों को आसानी से प्राप्त कर पाएँगे। अगर आप अपने काम की रूपरेखा को सुधारना या बदलाव लाना चाहते हैं तो अपने इस लक्ष्य को पाने के लिए निरंतर मेहनत करते रहें। इससे आपको जल्दी सफलता मिलेगी। याद रखें कि हर सफ़र पहले कदम से ही शुरू होता है। इस समय आपको कोई शुभ समाचार मिल सकता है। राशि वृश्चिक, फाइनेंस। भविष्य के लिए निवेश करने के लिए आपके सामने आज कई सारे विकल्प खुले हैं।
आप अपने स्टॉक ब्रोकर या स्टॉक दलाल के पास जाएं, उससे स्टॉक के निवेश में सलाह लें। अगर स्टॉक में न निवेश कर मकान या प्रॉपर्टी में निवेश करना चाह रहे हैं तो ये भी बढ़िया विकल्प है। जो भी हो, आज का दिन अच्छा है। जहां निवेश करेंगे लाभ ही होगा। भविष्य के बारे में आज ही सोचिए, देखिए कल से ही मुनाफा सामने दिखेगा। राशि वृश्चिक, हेल्थ। बुरे सपने आपको परेशान कर सकते हैं, इसलिए सोने से पहले अच्छा सोचें जिससे नींद भी अच्छी आए। आप चिंता न करें, ये तो बस स्वप्न है। दिन की शुरुआत हंसकर करें। राशि धनु, ओवरव्यू। आज अपने परिवार और दोस्तों की बात सुनने की बजाय अपने दिल की बात सुनें। आपके अंदर की आवाज आपको सही दिशा दिखाएगी। याद रखें, आप अपने आप ही खुद को इतनी दूर तक लाए हैं और अब आपको सही निर्णय लेने चाहिए। राशि धनु, रोमांस। आज आपका मन बहुत उत्साहित है। आपका दिमाग आज अपनी जिम्मेदारियों से दूर भाग रहा है और अपने प्यार का साथ पाने को बेताब है। अगर आप अकेले हैं तो आज आपका दिन खास है। आप नहीं जानते कि आज आप किससे मिलेंगे या कौन आपको मिल जाएगा। राशि धनु, करियर। आज आपके प्रतिफल आपकी मेहनत के अनुरूप ही रहेंगे। अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपको अपने परीक्षा के परिणाम की चिंता रहेगी। परेशान ना हो, आपने मेहनत से पढ़ाई की है, इसलिए परिणाम भी संतोषप्रद ही रहेंगे। राशि धनु, फाइनेंस। आप में से कुछ को अपनी पैतृक अचल संपत्ति से लाभ मिल सकता है। हो सकता है ये आपको किसी विशेष प्रॉपर्टी के रूप में प्राप्त हो। आज का दिन आपके लिए इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि आज आप लंबे अरसे से चले आ रहे कई प्रकार के ऋणों से छुटकारा पा सकते हैं और अंततः चैन की सांस ले सकते हैं। राशि धनु, हेल्थ। आज आपको काफी समय से चलती आ रही बीमारी परेशान कर सकती है। अभी वो आपको छोटी समस्या लग सकती है, मगर आज आपने इस बीमारी पर ध्यान नहीं दिया तो बाद में ये भयंकर रूप ले सकती है। आज आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा, इसलिए ध्यान रहे आप भोजन करें, धूम्रपान और शराब से दूर रहें। राशि मकर, ओवरव्यू। बहुत समय से किसी खोई हुई वस्तु के मिल जाने पर आज आपके चेहरे पर खुशी छा जाएगी। आपका भाग्य आपके साथ है, इसलिए छोटी-छोटी बातें भी आपके चेहरे पर खुशी ले आएंगी। कुछ समय निकालकर अपनी दूसरी खोई हुई चीजों को भी ढूंढने की कोशिश करें, क्या पता कहां क्या मिल जाए। आज आप खुद को भाग्यशाली समझें। राशि मकर, रोमांस। अगर आप अकेले हैं और किसी के साथ आपका प्रेम संबंध चल रहा है तो आपने महसूस किया होगा कि आप पार्टनर के साथ झगड़े और गलतफहमी के शिकार होते रहे हैं। इसके कारण आप दोनों के रिश्ते और ऊर्जा पर बुरा असर पड़ा। आपका आने वाला समय शांति और सौहार्दपूर्ण है।
राशि मकर, करियर। हाल ही में आपने नए काम को शुरू किया है और आपका अनुभव है कि यह निर्णय सही है। हो सकता है कि ये काम आपके कार्यक्षेत्र का न हो, लेकिन इसी काम से आप अपने लक्ष्यों के प्रति आगे बढ़ पाएंगे। आगे आगे देखिए होता है क्या। राशि मकर, फाइनेंस। जमीन से जुड़े सभी लेन देन आपके लिए शुभ हो रहे हैं। अगर आप किसान हैं तो आपकी फसल अच्छी होगी। यदि आप माली हैं तो मुरझाए हुए फूल भी खिलते नजर आएंगे। यदि आप जमीन विकसित करने वाले हैं तो आज आपके सभी भूखंड नियमित कर दिए जाएंगे। अतः आज का दिन जमीन व्यवसाय में लगे लोगों के लिए अच्छा है। बीते समय में किया गया परिश्रम आज फलदायक सिद्ध होगा। आप अपने आप को आज दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान समझ सकते हैं। राशि मकर, हेल्थ। अगर आप बुजुर्ग हैं तो आपके जोड़ों में दर्द हो सकता है। अगर आप बुजुर्ग हैं तो आपके जोड़ों में दर्द हो सकता है। थोड़ा आराम के लिए समय निकालें। यह दर्द कुछ समय में चला जाएगा और आप अच्छा महसूस करेंगे। जरूरत से ज्यादा कार्य न करें, अन्यथा दर्द बढ़ सकता है। राशि कुंभ, ओवरव्यू। आज आपका मन करेगा कि आप कहीं बाहर जाएं और लोगों से मिलें। आज आप अपनी जिंदगी को लेकर कुछ तनाव में हैं। आप अपने दोस्तों के साथ कहीं बाहर घूमने क्यों नहीं चले जाते? अगर आज आप किसी सामाजिक समारोह में जा रहे हैं तो वहां आपको बहुत से लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। राशि कुंभ, रोमांस। आज आप अपने आप को साथी से दूर पाएंगे। इस समय का प्रयोग अपनी रुचि को पूरा करने व पुराने दोस्तों से फोन पर बात करने में बिताएं। राशि कुंभ, करियर। विद्यार्थी आज अपने भविष्य को लेकर आशान्वित दिखाई देंगे, खासकर यदि वे किसी सहकारिता क्षेत्र के व्यवसाय में काम करना चाहते हैं। इस दौरान कई विकल्पों के सामने होने के कारण आप भ्रमित होंगे। आपको सही निर्णय लेना चाहिए जो लंबे समय तक चल सके। राशि कुंभ, फाइनेंस। आप सावधान रहें क्योंकि आज आपकी कोई प्रिय वस्तु खोने का भय है। ये तय कर लें कि आपको जानकारी है कि आपने अपनी सभी मूल्यवान वस्तुएं कहां-कहां रखी हैं तथा उन्हें असावधानी से ना रखें ताकि उसके नुकसान से आपको पछतावा ना हो। कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह रख रहे हैं तो जल्दी से उसका निर्धारण कर लें, वरना चोरी होने की आशंका बनी रहेगी। राशि कुंभ, हेल्थ। आज आप खान पान का अपनी त्वचा पर होने वाले असर को देखकर सावधानी बरतें। अगर आपकी त्वचा तैलीय है तो अपने भोजन से तेल को कम कर दें। ज्यादा पानी पिएं और ताजा भोजन करें, जिससे आपकी त्वचा स्वस्थ होगी। राशि मीन, ओवरव्यू। आज आप खुद को बुरी संगत में फंसा हुआ पाएंगे, जिससे आपकी छवि बिगड़ सकती है। अब आपको जरा संभल कर चलना चाहिए, क्योंकि इंसान अपनी संगति से ही पहचाना जाता है। बुरे लोगों के साथ से आपको बहुत नुकसान हो सकता है।
राशि मीन रोमांस। आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जो वस्तुतः आपसे छल कर रहा है। इससे बचें। इसका रिश्ता पहले ही किसी के साथ टूटा हुआ है। आप इस बात को जानने में सफल होंगे। आज किसी नए रिश्ते को मत अपनाइए। थोड़ा समय लें, जल्दबाजी ना करें। राशि मीन करियर। यदि आप शेयर के क्षेत्र में हैं तो आज का दिन शुभ समाचार लेकर आएगा। आपके निवेश सही स्थान पर हैं। आपको छोटा सा खतरा ले लेने में कोई हानि नजर नहीं आती। अपने चयन पर कोई प्रश्न ना उठाएं, परंतु उनकी पड़ताल अवश्य करें। राशि मीन फाइनेंस। अगर आप कानून संबंधित काम करते हैं तो आज आप बहुत व्यस्त रहेंगे। हालांकि आपको खुशी होगी कि पिछले मामले आपके पक्ष में हैं। यह आपको बहुत अमीर भी बना सकता है। अपने सारे पिछले मामलों पर जोर दीजिए और देखिए नतीजा आपके पक्ष में होता है या नहीं। राशि मीन हेल्थ। आज आपको पेट से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, लेकिन इस परेशानी का हल निकल सकता है अगर आप संतुलित भोजन और स्वच्छ भोजन पर ध्यान दें। आज वह दिन है जब आपको अपने खान-पान पर ध्यान रखना होगा, क्योंकि संतुलित और स्वस्थ भोजन ही पेट की बीमारी से बचा सकता है। ऐसा करने से आपको अच्छा लगेगा और आपका भोजन भी पौष्टिक रहेगा।